Hello students, welcome to Topic Touch. मेरा नाम है महेंद्र सिंह और इस वीडियो में आप पढ़ेंगे एक नई ट्रांसलेशन। इस ट्रांसलेशन का एक एक सेंटेंस आपको इंग्लिश में ट्रांसलेट करके सिखाया जाएगा। तो देखिए, इसका पहला सेंटेंस है, एक बहुत बूढ़ा आदमी आम के पेड़ लगा रहा था। जब भी हमें कोई वाक्य हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं तो सबसे पहले हम उसका पीछे का शब्द देखते हैं, जैसे लगा है इसमें रहा था, तो इससे पता चल जाता है टेंस का। जब भी किसी सेंटेंस के लास्ट में रहा था, रही थी, रहे थे आदि शब्द आते हैं तब वह पास्ट कंटिन्यूस टेंस होता है और उस टेंस की सहायक क्रिया होती है वाज वर और क्रिया में I N G लगता है। तो देखिए, यह एक अफर्मेटिव सेंटेंस है, तो इसमें करता क्या है, एक बहुत बूढ़ा आदमी, यानी कि अ वेरी ओल्ड मैन, ये हो गया सब्जेक्ट। अब देखिए, रहा था पास्ट कंटिन्यूस, सहायक क्रिया वाज वर, क्या लगेगी वाज एक वचन के साथ। क्या कर रहा था वो, आम के पेड़ लगा रहा था। ल, पेड़ लगाना प्लांटिंग, आम के पेड़ यानी कि मैंगो ट्रीज, स्टॉप। यानी कि पूरा सेंटेंस क्या होगा, a very old man was planting mango trees. अगला सेंटेंस है, राजा ने कहा, तो कहा ये पास्ट इंडेफिनिट है, केवल इतना ही लिखेंगे हम, राजा ने कहा, the king said. इसके बाद क्या है, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा स्टार्ट। इनके फल तुम नहीं खा सकोगे, यानी कि ये फ्यूचर इंडेफिनिट है, गागी ये लगा है। देखो सकोगे, इसमें हम कुड का यूज़ नहीं कर सकते। यदि इस सेंटेंस में हम कुड का यूज़ करेंगे तो मतलब तुम इसके तुम फल नहीं खा सके, ऐसा हो जाएगा। बल्कि राजा ये बोल रहा है उस व्यक्ति से कि ये जो पेड़ हैं ये बड़े हो जाएंगे, उस समय आप नहीं रहोगे, यानी कि आप वो फल खाने के योग्य नहीं होगे, यानी कि एबल का यूज़ होगा। इनके फल तुम नहीं खा सकोगे, देखिए सब्जेक्ट है तुम, यू, और सहायक क्रिया फ्यूचर इंडेफिनिट की will, negative है सो लगेगा not. You will not be, खा खा नहीं सकोगे, able, you will not be able to eat, खा नहीं सकोगे। क्या नहीं खा सकोगे, इनके फल, यानी कि their fruits.
You will not be able to eat their fruits, ये बनेगा। इसके बाद लिखा है तो क्यों परिश्रम करते हो, कॉमा। अब यह है प्रेजेंट इंडेफिनिट, क्यों परिश्रम करते हो। प्रेजेंट इंडेफिनिट की सहायक क्रिया होती है डू या डज, और ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है क्यों लगा है यानी कि वाई। तो क्यों परिश्रम करते हो, इसमें करता क्या है तुम, मतलब इसी से बोल रहा है राजा कि तुम क्यों परिश्रम करते हो। अब वाई सहायक क्रिया लगेगी डू और इसके बाद subject you, why do you work, तुम क्यों परिश्रम करते हो यानी कि तुम इतना कठिन परिश्रम क्यों करते हो। Why do you work so hard या why do you work hard, इतना ही रहने देंगे तब भी ठीक रहेगा। Question mark inverted comma close. इसके बाद आगे आगे क्या होता है, बूढ़ा बोला, बूढ़ा बोला ये भी पास्ट इंडेफिनिट है। बूढ़ा बोला यानी कि the old man said. Old man ने क्या कहा, मेरे पूर्वजों ने जो पेड़ लगाए उनके फल मैंने खाए। अच्छा, करता है मैंने यानी कि आई। अब खाए पास्ट इंडेफिनिट है, आई एट मैंने खाए, मैंने क्या खाए, पेड़ों के फल। I ate the fruits of the trees. किन पेड़ों के, मेरे पूर्वजों ने जो लगाए थे, प्लांटेड लगाए थे, प्लांटेड जो लगाए गए थे by my ancestors. Passive voice में बनेगा। आई एट the fruits, मैंने वो फल खाए, ऑफ the trees उन पेड़ों के, प्लांटेड बाय my ancestors जो मेरे पूर्वजों के द्वारा लगाए गए थे। Full stop. अब वो बूढ़ा व्यक्ति और आगे बोलता है, मेरे द्वारा लगाए गए पेड़ों के फल मेरे बच्चे और उनके बच्चे खाएंगे। देखिए फ्यूचर इंडेफिनिट सब्जेक्ट है मेरे बच्चे और उनके बच्चे, यानी कि my children and उनके बच्चे their children खाएंगे, विल क्या खाएंगे वो, मेरे द्वारा लगाए गए पेड़ों के फल। Will eat खाएंगे, the fruits fruits खाएंगे, ऑफ the trees पेड़ों के फल, मेरे द्वारा लगाए गए, प्लांटेड बाय me, full stop, inverted comma close. मेरे द्वारा लगाए गए पेड़ों के फल मेरे बच्चे और उनके बच्चे खाएंगे। मेरे मेरे बच्चे, my children and their children, और उनके बच्चे will eat खाएंगे, the fruits of the trees, उन पेड़ों के फल, मेरे द्वारा लगाए गए पेड़ों के फल, the fruits of the trees planted by me, ये हो जाएगा पूरा। दोस्तों इस तरीके से ये ट्रांसलेशन कंप्लीट होती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।